तो हेलो गुड मॉर्निंग टू लफी, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं सभी को अच्छे होंगे। तो शुरू करते हैं आज का सेशन, बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है। आप लोगों का थ्योरी क्लास ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है, जिसमें six class, seven class, eight class, nine class, nine class का मैं छः चैप्टर तक अपलोड कर चुका हूँ। लास्ट चैप्टर यानी सातवां चैप्टर बचा हुआ है। वो चैप्टर तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैं कल के लिए उसको छोड़ देता हूँ। कल मैं उसको पूरी डिटेल में उसको पूरी तरह से वीडियो बनाकर उसमें अपलोड कर दूंगा, ठीक है। और कल से ही दसवां क्लास का geography कंटिन्यू चालू हो जाएगा, थ्योरी क्लास का जो बिहार बोर्ड का चल रहा है एस सी ई आर टी का, ठीक है। और बहुत सारे बच्चों को कमेंट लगातार आ रहा है कि इसका पीडीएफ, इसका पीडीएफ आप जितने भी चैप्टर पढ़ा रहे हो उसका पीडीएफ के आ, हम लोग को दीजिए। तो मेरा चैन जो telegram channel जो है आप ही लोग की वजह से आप लोग इतना ना सपोर्ट किए, तो आज उसको मैं चैन, telegram channel बनाया हूँ, उसका आप सर्च कीजिएगा तो ए बड़ा रखिएगा, बाकी ए एल ए एम है ना, बाकी सारा छोटा रखिएगा, ठीक है, है ना। तो A L A M, A बड़ा सिर्फ और बाकी ए एल ए एम कर दीजिएगा, और S I R L M Alam sir और ट्रिपल फाइव ऐसे कर दीजिएगा, आप लोगों को चैनल मिल जाएगा। और उसका लिंक भी इसके डिस्क्रिप्शन में या कमेंट, कमेंट बॉक्स में मैं डाल दूंगा, आप चाहेंगे तो वहाँ से भी डायरेक्ट इसमें जा सकते हैं, है ना। इससे आप लोग telegram channel से आप लोग ज्वाइन हो जाइएगा। जिस भी तरह का किसी भी तरह का प्रॉब्लम हो, देखिए बहुत सारे बच्चे क्या है ना कि जैसे बुक का नाम पूछ रहे हैं, तो मैं कई बार कमेंट कर चु-, कर चुका हूँ। होता क्या है ना कि जैसे दस बच्चे किसी कमेंट आया तो मैं किसी एक का कमेंट का आंसर दे देता हूँ, बुक का उसमें नाम बता देता हूँ, और बाकी आप सभी कमेंट करना शुरू कर देते हैं कि नाम नहीं बता रहे, नाम नहीं बता रहे बुक का। तो मुझे ऐसा लगता था कि जय मैं किसी एक का जवाब दे दिया हूँ तो बाकी सब देख चुके होंगे, ठीक है। तो सबका पर्सनल एक एक को कमेंट का जवाब दे पाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। आप मेरे जगह पर रहते ना तो आपको पता चलता कि मैं क्या करता हूँ और कैसे टाइम को मैनेज करता हूँ। खैर कोई बात नहीं, आप लोगों का जितना सपोर्ट मिला है वो हमेशा मेरे लिए याद रहेगा, ठीक है। पहले यहाँ टॉपिक को बात किया जाए, टॉपिक को पढ़ा जाए, लास्ट में सारी बातें की जाएगी कैसे क्या हो रहा है। और, और जो आपका जो चालीस का जीएस का आप लोग बोले हैं लेकिन उसका एनालिसिस करने के लिए उसका भी करूँगा, समय दीजिए लो सबका करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर आइए तो ना भारत का ना भारत का भूगोल जो पढ़े हुए हैं हम लोग नाइन्थ क्लास में पहला ही चैप्टर है सामान्य परिचय, तो वो सब चीज़ें पढ़ चुके हैं। यहाँ पर एक छोटा सा नोट्स टाइप का भी दिया हुआ है, इसको एक झलक हम लोग देख लेते हैं, क्योंकि जब सामने दिया हुआ तो छोड़ना क्या है, का है कि नहीं। कभी कभी एग्जामों में पछतावा होता है कि सामने दिया हुआ था और आदमी उसको छोड़ के चला गया, पढ़ा नहीं। तो थोड़ा बहुत देख लेते, पाँच मिनट का समय लगेगा, इसको देख लीजिए। देखिए पढ़ाई में आप लोग कोशिश कीजिए कि आ, मतलब कि आसकत नहीं, एक होता है ना कि लेजीपन, वो नहीं, ठीक है। टाइम लगेगा लेकिन थोड़ा इत्मीनान से पढ़ा जाए, ठीक है। अब यहाँ देखिए लिखा हुआ इस भारत एशिया महाद्वीप के अंतर्गत है, ये तो मालूम है, और एशिया के दक्षिण साइड में ये भी मालूम है। चतुष्कोणीय कोणीय आकृति का है, किस कैसा भारत चतुष्कोणीय है। इसकी हिंद महासागर, हिंद महासागर जो है कहाँ है तो भारत के दक्षिण साइड में, और हिंद महासागर से भारत जो है उत्तर साइड में है, ठीक है। ये बात कह रहा है हिंद महासागर से भारत उत्तर में, ठीक है। उसका दूसरा पॉइंट लिखा है अक्षांशीय विस्तार देखेंगे तो उत्तरी गोलार्ध के साइड में हम लोग का, ठीक है। उसके बाद से और इधर देशांतरीय विस्तार देखेंगे तो पूर्वी गोलार्ध में। इसे मतलब क्या हुआ है ना, ये हम लोग उत्तर साइड में है भारत, और इस साइड से देखेंगे तो पूर्व साइड में, यही अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार, ठीक। क्षेत्रफल के हिसाब से देखेंगे तो सातवां सातों देश का नाम लिखा है, रूस, रूस, कनाडा, अमेरिका, चीन, ब्राज़ील, ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। उसके बाद से आ जाता है हम लोग का भारत। इसका एक ट्रिक बनाया था कि है ना रुक, है ना रुक चीन, है ना यूएसए, है ना यूएसए, उसके बाद से बा, है ना, है ना यूएसए बड़ा, उसके बाद से आ रहा है कौन, भारत आ रहा है, ठीक है। जैसे रूस से रूस, कनाडा, चीन, है ना यूएसए, ब्राज़ील, ऑस्ट्रेलिया, भारत। तो ये चीन और यूएसए में क्या होता है, हमेशा कन्फ्यूजन होता है कि चीन पहले है कि यूएसए पहले है। देखो चीन में जब तिब्बत वाले एरिया को जोड़ दिया जाता है तो चीन बड़ा हो जाता है यूएसए से, और वो उसको अलग करके देखा जाता है तो यूएसए बड़ा हो जाता है। क्योंकि मैं आप लोगों को नाइन्थ क्लास में दिखाया भी था, उसमें लिखा हुआ था, एक जगह लिखा हुआ था कि चीन बड़ा और दूसरी जगह लिखा हुआ था यूएसए बड़ा, मतलब थर्ड नंबर में हमेशा कन्फ्यूजन क्रिएट होते रहता है, ठीक है। आगे आ जाइए, है ना। तो यहाँ देखेंगे छब्बीस जनवरी दो हज़ार बीस को जो अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश बनते हैं ना, जिसमें ये दादर नगर और दाद और दमन दीव को एक कर दिया जाता है, क्योंकि ये दोनों पहले अलग अलग केंद्र शासित प्रदेश थे, दादर नगर हवेली और दमन दीव, इसको एक कर दिया गया और एक करके उस तरह हम लोग के पास अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश बना। उसके बाद देखेंगे तो भारत का क्षेत्रफल देखेंगे तो बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ किलो वर्ग किलोमीटर फैला हुआ। ऐसी किताबों में बत्तीस दशमलव आठ लाख देता है, लेकिन पूरी डाटा यहाँ पर है तो मेंशन तो आप लोग इसको थोड़ा देर रट लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद से अब जम्मू कश्मीर का पुनर्गठन हो चुका है ना, जम्मू कश्मीर को क्या बना दिया गया, केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। पूरी दुनिया में दो दो टू पॉइंट फोर परसेंट हम लोग एरिया फैला हुआ है। जनसंख्या के मामले में साढ़े सत्रह परसेंट है, मालूम है आप लोगों को दो हज़ार ग्यारह की जनगणना की बात करना चाहिए। उत्तर से दक्षिण साइड में देखेंगे तो तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर है, यानी ऊपर से नीचे तक ये तीन हज़ार दो सौ चौदह, और वही पूरब से पश्चिम उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर। ये सारी चीज़ें आप जानते हैं, है कि नहीं है। और यहाँ वही आ गया बत्तीस सैंतीस दो सौ किलोमीटर की बात कर रहा है, ठीक है। पाकिस्तान के कब्जे में हम लोग एरिया जो है, ये देखिए ये थोड़ा सा नया मिल गया कि पाकिस्तान हम लोग कितना एरिया कब्जा करके रखा है, तो उस देखेंगे तो अठहत्तर हज़ार एक सौ चौदह वर्ग किलोमीटर छेक के रखा हुआ है पाकिस्तान गैर कानूनी ढंग से, ठीक है। और चाइना पाँच हज़ार एक सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर हम लोग छेक चुका है, तो पाँच हज़ार एक सौ चाइना छेक चुका है और अठहत्तर हज़ार एक सौ चौदह ये पाकिस्तान वाला छेक के रखा है ना। और उसके बाद देखेंगे तथा गैर कानूनी ढंग से चीन और कब्जे में रखा है, उसके अलावा भी बहुत सारे, देखो यहाँ जो चीज़ें लिखा है ना कि अठहत्तर हज़ार एक सौ चौदह पाकिस्तान कब्जा कर रखा है और वो क्या किया, चाइना को दे दिया, उसी में से पाँच हज़ार एक सौ अस्सी किलोमीटर, ठीक है। और चाइना भी कब्जा करके रखा है सैंतीस हज़ार पाँच सौ पचपन किलोमीटर, ठीक, चेक कर रखा हुआ है, दोनों चेक कर रखा लो, ये अठहत्तर हज़ार और ये सैंतीस हज़ार पाँच सौ पचपन, ठीक है। उसके बाद देखेंगे तो दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के आंकड़ों के अनुसार गाँव की संख्या थी छः लाख चालीस हज़ार नौ सौ बत्तीस, याद रखना छः लाख चालीस हज़ार नौ सौ बत्तीस जो है गाँव की संख्या थी भारत में, ठीक है, छः लाख चालीस हज़ार नौ सौ बत्तीस। ये क्वेश्चन आएगा तो बना ही दिया जाएगा, है कि नहीं, जब पढ़ रहे हो तो जब आएगा क्वेश्चन तो क्या दिक्कत है, है कि। अब आते हैं पहले नंबर क्वेश्चन में। क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है, है ना, थोड़ा मोड़ा क्वेश्चन नहीं है, क्वेश्चन अच्छा खासा है और क्वेश्चन का लेवल भी बहुत अच्छा खासा है, है ना। अगर आप सभी को नहीं पढ़े होंगे तो पढ़िएगा, बहुत मज़ा आएगा, ठीक है। पहला नंबर क्वेश्चन लिखा है, निम्नलिखित में कथनों में से कौन से भारत के बारे में सही है, सही उत्तर का चयन हेतु अधोलिखित कूट का उपयोग कीजिए। भारत विश्व का पांचवा बड़ा देश है, ये पहले ही गलत है, क्या है, सातवां बड़ा देश है। स्थल मंडल के कुल क्षेत्रफल का दो दशमलव चार प्रतिशत अधिकृत है, तो ये ठीक है। स्थल मंडल के कुल क्षेत्रफल का है ना, मतलब पूरे ज़मीनी भाग जो है भारत पूरी दुनिया का, उसमें दो दशमलव चार परसेंट जो है एरिया जो छेक के रखा हुआ है, ठीक है। तो दो नंबर जो है ये सही लग रहा है, ठीक है। उसके बाद समूचे भारत का उष्णकटिबंधीय क्षेत्र, तो पूरे भारत में उष्णकटिबंधीय नहीं है, इसलिए नहीं है कि कारण क्या है कि जब ये भारत का देखेंगे तो मान के चलो कि हम लोग के भारत के बीचों बीच में से क्या गुजरा है, ये मान के चलो कि मोटा मोटी भारत बना दी, ठीक है। बीचों बीच से गुजरा कर्क रेखा, कर्क रेखा से नीचे उष्णकटिबंध और कर्क रेखा से ऊपर ना क्या हो जाता है, उपोष्ण कटिबंध हो जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। तो पहला जो है गलत, दूसरा सही, तीसरा जो है गलत और चौथा साढ़े बिरासी डिग्री जो मानक समय रखा है तो ये भी सही, यानी दो और चार सही है। तो आंसर देखेंगे तो कौन सा हो जाएगा, दो और चार सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। कहानी पूरे समझ गए लो हम लोग, यहाँ पर उसकी पूरी डाटा लिखा हुआ, चाहे तो आप इसको रोक के पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू लिखा है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत जो है विश्व में कितने नंबर पे है, तो सातवें नंबर पे। अभी जस्ट हम लोग बात किए। और ये क्वेश्चन कहाँ आया हुआ है, झारखंड पीसीएस एग्जाम में आया हुआ है। अभी इससे देखो ना, इससे बहुत ज़्यादा क्लियर आपको हो जाएगा, यकीन मानिए कि जो सेशन चल रहा है ना आपके लिए आने वाले जो एग्जाम है बीपीएससी टीआरई में इतना ज़्यादा फायदेमंद करेगा ना कि आप सभी उस समय बोलिएगा जब एग्जाम दे के आइएगा, ठीक है। आप सभी उस समय बात कीजिएगा। और वीडियो मस्त लग रहा होगा और अच्छा लग रहा होगा तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कि इसी तरह का ये सेशन जो है कंटिन्यू लाऊं, है ना। आप लोग अगर पसंद करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे पसंद करेंगे तो इस कंटिन्यू इस सेशन को इसी तरह चलाया जाएगा। जो भारत के बारे में है, टोटल भारत के, भारत का खनिज तत्व जो मतलब जितने भी है ना भारत का भूगोल के बारे में जो खासकर आप लोग के लिए है ना, जो वन से लेकर टेन तक एग्जामों में इम्पोर्टेंट तो है ही, मतलब कि आपका वन टू फाइव के लिए भी काम करेगा, सिक्स टू एट के लिए भी काम करेगा, नाइन टेन के लिए भी काम करेगा और एलेवन ट्वेल्थ में भी थोड़ा बहुत काम आएगा। एलेवन ट्वेल्थ में थोड़ा सा लेवल ज़्यादा हो जाता है, लेकिन सब में काम करेगा ये, ठीक है। यहाँ देखिए लिखा है भारतवर्ष आकार विश्व में है ना, तो वही फिर वही क्वेश्चन को भारतवर्ष जो है पूरे विश्व में कितना बड़ा है, कितने नंबर पे है, वही क्वेश्चन को एम पी पी सी एस जो है थोड़ा सा घुमा के पूछा हुआ था, सातवें नंबर पे है, ये भी आप लोगों को पता ही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन को ध्यान देंगे तरीका है ना। भारत का क्षेत्रफल में दो दशमलव चार प्रतिशत जो है, है ना, भारत का क्षेत्रफल संसार में दो दशमलव चार परसेंट है, परंतु इसकी इसकी जो है क्या लिखा है, संपूर्ण मानव जाति सोलह है कि सत्रह है, अठारह है कि अट्ठाईस है, तो लगभग ये जो है ना कि सत्रह जो दिया है ना ये मान सकते हैं, क्योंकि साढ़े सत्रह दिया नहीं है ना। ये बीपीएससी में पूछा हुआ था क्वेश्चन उन्नीस सौ चौरानवे में, ठीक है, उनचालीसवां बीपीएससी में, और ये क्वेश्चन आने की बहुत संभावना होगी, ठीक। और ये क्वेश्चन शायद शायद में भी पूछा हुआ था, ठीक है। थोड़ा सा और इसको छोटा कर देना, ठीक है, इस साइड में आ जाते हैं, ठीक है, इस साइड में, ठीक है, इधर आ जाइए, चार क्वेश्चन आप लोग देख रहे तो चार नंबर क्वेश्चन हो गया आप लोग को समझ आ गया है ना। तो साढ़े सत्रह परसेंट जनसंख्या कितनी है भारत में, जनसंख्या साढ़े सत्रह परसेंट है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आएंगे तो लिखेंगे भारत में लगभग कितने गांव हैं, तो भारत में कितने गांव भैया है ना, तो इनमें से कुछ नहीं होगा क्योंकि गांव था कितना छः लाख चालीस हज़ार नौ सौ बत्तीस, छः लाख चालीस हज़ार नौ सौ बत्तीस टोटल गाँव की संख्या, तो छः लाख चालीस हज़ार होगा ना कि तीस हज़ार होगा, ठीक है। तो याद रखेंगे छः चालीस नौ सौ बत्तीस, ठीक है, छः चालीस कहाँ गया रे भैया, छः चालीस है ना, छः चालीस नौ सौ बत्तीस, ठीक है, तो छः लाख चालीस हज़ार नौ सौ बत्तीस, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कौन सा जोड़ी सही नहीं है, और ये झारखंड पीसीएस में एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसमें से कौन सा सही नहीं है, तो भारत का क्षेत्रफल दो दशमलव तीन दशमलव दो आठ वर्ग किलोमीटर फैला थी, तो ठीक लग रहा है, ठीक है। अक्षांशीय विस्तार तो भी ठीक है, इसका मुख्य भूमिका और उसके बाद देखेंगे भारत का रेखीय विस्तार देखेंगे, मतलब देश देशांतर रेखीय विस्तार, ये भी सही है, लेकिन भारत में राज्यों की संख्या छब्बीस नहीं कितनी है, अट्ठाईस है, ठीक है। तो सीधे सीधे ऑप्शन दिख रहा है, आप सभी को लगा सकते हैं। सातवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे भारत में, और देखिए सब पीसीएस एग्जाम में पूछा है, बड़े बड़े अधिकारी लेवल के एग्जाम में पूछा है, इसीलिए क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है और ये क्वेश्चन बहुत ज़बरदस्त होगा। हमें उम्मीद है कि आप लोगों को भी अच्छा लग रहा होगा, तो अगर अच्छा लग रहा होगा तो एक बार कमेंट करके बता दीजिए कि ये सेशन कंटिन्यू चलाइए, हर एक चैप्टर का चैप्टर वाइज आपको पढ़ा दीजिए, तो मैं इसको चालू कंटिन्यू चालू रखूँगा और पढ़ाते रहूँगा, ठीक है ना। और जैसा आप लोग का सजेशन होगा उसी हिसाब से आगे इसको किया जाएगा, ठीक है। तो ये एक वीडियो मैं आप डाल रहा हूँ, एक तरह से आप समझिए कि इस पूरे जो भारत का भूगोल का जो हम लोग MCQ क्वेश्चन करने वाले हैं उसे एक एक तरह से ये टेलर हो गया, ठीक है। तो अगर आपको बेस्ट लगेगा तो ये कंटिन्यू सेशन चलाया जाएगा और बहुत बेस्ट तरीके से चलाया जाएगा, ठीक है। सातवें नंबर क्वेश्चन देखेंगे तो लिखा हुआ है कि भारत के भारत के लिए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है। यहाँ क्या खोजना है, गलती खोजना है, ठीक है। तो कौन सा असत्य है भैया, तो सातवां बड़ा देश है तो ठीक तो है। भारत की जनसंख्या दृष्टि से विश्व के दूसरा राष्ट्र है भैया, क्या है, तो जनसंख्या के मामले में दूसरा नंबर में, हालांकि एक नंबर में बीच में जो हल्ला हो गया तो एक नंबर में आ गया है। जब दो हज़ार इक्कीस वाला जो जनगणना का रिपोर्ट पब्लिश हो जाएगा और उससे जब एग्जाम में क्वेश्चन बनने लगेंगे तब उस समय उसको क्लियर किया जाएगा कि एक नंबर पर है या दो नंबर पर, ठीक है ना। तो दो हज़ार ग्यारह के हिसाब से अभी भी दो नंबर पर है, ठीक है। इसकी भूमि विस्तार जो है पंद्रह हज़ार दो सौ है, ये भी सही है। सूर्योदय भारत, सूर्योदय जो होता है मिजोरम होता है, मिजोरम में ना हो कि होता है भैया, याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश। कहाँ होता है, तो याद रखिएगा भारत में सबसे पहले जो सूर्योदय होता है अरुणाचल प्रदेश, क्योंकि सब सबसे पूरब में अगर कोई राज्य है तो कौन सा है, अरुणाचल प्रदेश है, ठीक है। अब आज ये अगला आठ नंबर क्वेश्चन देखेंगे, एट नंबर क्वेश्चन देखेंगे कौन सा हो गया ना। अब यहाँ से अक्षांशीय विस्तार का पूरी कहानी दिया हुआ है, अक्षांश विस्तार के बारे में दिया हुआ है कि अक्षांशीय विस्तार किस तरह फैला हुआ है, ठीक है। तो एक जो यहाँ पर जो यहाँ पर एक टॉपिक हम लोग कंप्लीट हो गया जिसमें है ना कितने क्वेश्चन थे, सात क्वेश्चन थे, ठीक है। हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि तीन चार टॉपिक को पढ़ लिया जाए, ठीक है। समय कोई ज़्यादा लग नहीं रहा है तो चाहेंगे तो इसको पढ़ सकते हैं। आज ये अक्षांशीय विस्तार को देखेंगे। अक्षांशीय विस्तार भारत का देखेंगे तो पृथ्वी पर अक्षांशीय विस्तार पहले क्या है तो उसके बारे में समझ लेते हैं। पृथ्वी पर केंद्र पर मापी जाने वाली कोणीय दूरी को क्या कहते हैं, अक्षांश कहते हैं। यानी पृथ्वी के केंद्र पर मापी गई जितनी भी कोणीय दूरी है उसे क्या बोलेंगे भैया, अक्षांश रेखा बोलेंगे। सिंपल इसको समझना है तो अक्षांश रेखा एक काल्पनिक रेखा है जो पृथ्वी के चारों ओर पूरब से पश्चिम दिशा में, यानी इस तरह इस तरह खींची गई है, पूरब से पश्चिम दिशा, ये इस साइड इस साइड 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 में खींची गई है, ठीक है, है ना। अब लिखा है अक्षांश के अंशों मिनटों और सेकंडों में दर्शाया जाता है। पृथ्वी पर दो प्रकार के अक्षांश बांटेंगे, एक तो जीरो डिग्री अक्षांश जिसको भूमध्य रेखा कहते हैं और विषुवत, इसको विषुवतीय वृत्त भी कहते हैं, और उसके बाद उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध साइड में जितने भी अक्षांश रेखा है उसको उत्तरी गोलार्ध का अक्षांश बोलते हैं या दक्षिणी गोलार्ध का अक्षांश बोलते हैं, ठीक है। आगे ये यहाँ पर देखिएगा तो चीज़ें यहाँ पर दी गई है अक्षांश रेखा, ये इस तरह होती है अक्षांश रेखा, है ना। जितने भी ये रेखाएं सब अक्षांश रेखा कहलाती है। और ऊपर में उत्तरी गोलार्ध हो गया और नीचे में दक्षिणी गोलार्ध हो गया। ये चीज़ें आप सभी को पहले से भी पता है, ठीक है। अब यहाँ देखेंगे तो लिखा हुआ है देशांतर रेखा है, देशांतर रेखा भी समझ सकते हैं। उत्तर से दक्षिण जितनी भी रेखाएं खींची जाती है उसको देशांतर रेखा कहा जाता है। अब यहाँ लिखा है अक्षांश एक डिग्री के अंतराल पर खींचा गया है और टोटल जो अक्षांश कितनी है नवासी रेखा है। यही मुझसे मिस्टेक हो गया था, मैं क्या किया था सेवन नाइन बोल दिया था, ठीक है। तो याद रखिएगा ना। और, और टोटल देखो 89 और 89 देखिए आप लोग, और प्लस वन है ना, इसको पूरा ऐड कीजिएगा तो 179 है, हो रहा है, ठीक है। तो 179 में बताया था, लेकिन क्या किया था कि 7979 बता दिया, ठीक है। तो थोड़ा सा मिस्टेक हो जाता है, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा आप लोग से, ठीक है। तो यहाँ पर याद रखिएगा उत्तरी गोलार्ध में भी नवासी और दक्षिणी गोलार्ध में भी नवासी है। टोटल देखेंगे तो 179 यानी एक मिला दीजिएगा विषुवत रेखा वाला, आ, तो मिल वो टोटल हो जाएगा 179 अक्षांश रेखा है। लेकिन अक्षांश पूछा जाएगा तो अक्षांश हो जाता है एक सौ इक्यासी और अक्षांश रेखाएं हो जाती है एक सौ कितनी हो जाती है एक सौ वन हंड्रेड सेवन नाइन, ठीक। क्यों? क्योंकि ऐसी जो रेखाएं खींची जा रही है ना लास्ट में ये तो ये लास्ट वाले जो नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है, ये रेखा ना हो कि ये बिंदु है, ठीक है। इसीलिए याद रखिएगा कि ये अक्षांश रेखा ना हो कि अक्षांश बिंदु है। तो अक्षांश जब बोलेगा तो एक सौ इक्यासी हो जाएगा, लेकिन अक्षांश रेखा जब बोलेगा ना तो वन सेवन नाइन हो जाएगा, क्योंकि एक इसको माइनस कर दीजिए, एक इसको एक माइनस कर दीजिए तो एक सौ उनासी हो जाएगा, यानी अस्सी से कम हो जाएगा, ठीक है। अब दो अक्षांश रेखाओं के बीच की जो दूरी होती है कितनी होती है, एक सौ ग्यारह किलोमीटर होता है। कितना भैया होता है, एक सौ ग्यारह किलोमीटर, ठीक है। याद रखिएगा एक सौ ग्यारह किलोमीटर होता है। ये चीज़ें चाहे देशांतर रेखा हो या अक्षांश हो, दोनों वही होता है, ठीक है। उत्तरी ध्रुव दक्षिणी ध्रुव में काल्पनिक रेखा जो पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती है, मानक पर, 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 प्रधान यमुनोत्तर रेखा यानी कि ग्रीनविच मीन टाइम जिसे कहा जाता है जीएमटी। यह रेखा जो लंदन के ग्रीनविच शहर से निकलती है, जो जीरो डिग्री देशांतर उसको कहा जाता है, यानी देशांतर जो रेखा है वो जीरो डिग्री देशांतर रेखा जो है कहाँ से निकलती है, जीएमटी यानी लंदन के ग्रीनविच से, ठीक है, है ना। अब यहाँ देखेंगे तो लिखा हुआ है कि जो प्रधान यमुनोत्तर यानी जीएमटी जो होता है वो पूर्व से पश्चिम की ओर उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली एक काल्पनिक रेखा जिसे देशांतर रेखा कहते हैं। मतलब उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव ऐसे आएगा, ऐसे ऐसे लाइनें आएगा, ठीक है, समझे ना। अब आगे है जी देशांतर, देशांतरों के बीच में क्या होती है ना, जब वो देशांतर रेखा विषुवत रेखा के करीब बढ़ती है ना तो इसके मध्य दूरी बढ़ती जाती है। कारण क्या है, जैसे ध्यान दीजिएगा है ना, तो ध्यान दीजिएगा इसकी दूरी कैसे बढ़ रही है। तो यहाँ पर देखिए दोबारा इसको देख लीजिए, है ना। देखिए यहाँ बीच में देखिए तो दूरी ज़्यादा है, ठीक है, बीच में इनके बीच में क्या है, गैप ज़्यादा है, है ना। और वही ध्रुव की तरफ यानी यहाँ इस ध्रुव पर जाइए, ऊपर में ध्रुव में जाइएगा तो वहाँ पर देखिएगा तो गैप एकदम शून्य हो चुका है। तो सबसे ज़्यादा देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी कहाँ होती है, तो विषुवत रेखा पर होती है, याद रखिएगा, ठीक है, है ना, कहाँ होती है, विषुवत रेखा पर होती है, ठीक है। आते आते हैं वापस आते हैं हम लोग अपने टॉपिक पर, ठीक है। तो यहाँ देखेंगे तो देशांतरीय देशांतरों के बीच में जो है कितने किलोमीटर का गैप होता है, तो एक सौ ग्यारह दशमलव तैंतीस किलोमीटर का थ्री थ्री मतलब किलोमीटर का गैप होता है। और अक्षांश का भी था कितना, लगभग एक सौ ग्यारह भी था, ठीक है। तो दोनों का उतना ही होता है लगभग लगभग। अब इसका देशांतरीय विस्तार, अक्षांशीय विस्तार देखेंगे तो छः चार से लेकर सैंतीस छः तक है ना, छः चार से लेकर कितना है, सैंतीस छः तक है, ठीक है। उसके बाद आगे आएंगे तो देखेंगे इसका, अभी देखो छः चार से लिखा है ना, ये कहाँ है, तो अंडमान निकोबार से शुरू है, इसीलिए निकोबार का निचले जगह शुरू है, इसीलिए छः चार दिया हुआ है। ये चीज़ें मैं बता चुका हूँ पहले भी बहुत बार, ठीक है, थ्योरी क्लास में वीडियो बनाऊँगा, आप सभी देखेंगे। उसके बाद आठ चार से भी मुख्य भूमि शुरू है शुरू है और सैंतीस छः तक गया हुआ है। और देशांतरीय विस्तार देखेंगे तो अड़सठ सात से लेकर संतानवे पच्चीस तक कर्क रेखा जो है साढ़े तेईस डिग्री है, ठीक है। तो जो चीज़ें नया मिलेगा ना उसको थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ठीक है, है ना, है ना। आप लोग से निवेदन रहेगा कि अगर मैं कुछ चीज़ें आगे बढ़ जाऊंगा तो वो थ्योरी क्लास में मैं पढ़ा चुका हूँ, बहुत डिटेल में पढ़ाया हूँ, ठीक है, बहुत मेहनत से पढ़ाया हूँ, उसमें आप उस वीडियो को देखिएगा ना तो चीज़ें बहुत अच्छी तरह से आपको क्लियर हो जाएगी, ठीक है, समझ गए ना। अब आते हैं क्वेश्चन आंसर पर। हम लोग यहाँ क्वेश्चन देखेंगे लोग तो भारत विस्तार है, तो भारत का विस्तार किधर है, तो भैया सैंतीस सैंतीस डिग्री सत्रह मिनट तिरपन सेकंड से देखेंगे तो नहीं, इसमें नहीं होगा, सैंतीस सैंतीस डिग्री छः मिनट है, ठीक है। तो इनमें से ऑप्शन कोई नहीं मैच कर रहा। ये बीपीएससी उनचालीसवां बीपीएससी में आया था। तो भारत का विस्तार अगर देखा जाएगा तो किसमें हो जाएगा, सैंतीस डिग्री छः मिनट से लेकर अड़सठ डिग्री सात मिनट तक और संतानवे डिग्री पच्चीस से लेकर ये जो अड़सठ पच्चीस तक है और आठ चार से लेकर सैंतीस छः तक है, ठीक है। उसके बाद सिक्किम से गुजरने वाले अक्षांश से निम्नलिखित में से कि एक निम्नलिखित में से किस एक से होकर गुजरती है, तो जो सिक्किम से होकर गुजरने वाली जो अक्षांश रेखा है वो इनमें से किससे होकर गुजरती है, यानी जो सिक्किम में जो अक्षांश रेखा है वो किस किस और किस जगह से होकर गुजरेगा, तो याद रखिएगा वो गुजरेगा कहाँ से, तो राजस्थान से। क्योंकि जब ये भारत का जब मैप अगर आप देखे रहते हैं ना, तो भारत का अगर मैप ठीक ठीक से देखे रहते है ना, तो ये जो होता है सिक्किम जो है ना हम लोग का, यहाँ से यही गुजरता है राजस्थान से, मतलब ये जो अक्षांश रेखा है ये सिक्किम से भी गुजर रहा है और राजस्थान से भी गुजर रहा है, ठीक है। आगे आ जाइए, है ना, सिक्किम से गुजरने वाली कहाँ से गुजरेगा, राजस्थान से। ये क्वेश्चन आईएएस के एग्जाम में दो हज़ार दस में पूछा हुआ था। अब देखिए ये क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट हो गया है कि नहीं है। आगे आ जाइए, देखिए आज थोड़ा सा समय ज़्यादा लगेगा, कल से कोशिश किया जाएगा कि चीज़ों को और बेहतर तरीका से कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा बता दूं, ठीक है। तो थोड़ा सा मैनेज कीजिएगा। आगे आइए, यहाँ पर जिस ज़िले से सत्तर डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती है वो है कौन सा जिला, तो वो वो कौन सा जिला है जो गुजरा हुआ है सत्तर डिग्री देशांतर रेखा से, तो याद रखिएगा जैसलमेर है। और ये क्वेश्चन जो है ना राजस्थान के जो बच्चे होंगे वो राजस्थान के स्पेशल जो एग्जाम होगा वहाँ के लिए फेमस हो जाएगा, ठीक है। हम लोग के लिए उतना ज़्यादा काम के लिए लायक नहीं हुआ क्योंकि स्पेशली वो राजस्थान का क्वेश्चन होगा, ठीक है।
अब ये कर्क रेखा की चीज़ें दी है, तो कर्क रेखा मोटा मोटी इसमें समझ लेते हैं क्या क्या है। साढ़े तेईस डिग्री से गुजरा हुआ है, ठीक है, भारत का मध्य से गुजरा हुआ है, ठीक है, आठ राज्यों से होकर गुजरता है, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम, ये चीज़ें आप सभी जानते हैं पहले से, कई बार बताया हूँ, ठीक है ना। उसके बाद देखेंगे तो सूर्य की किरणें उस पर पड़ती है कर्क रेखा इक्कीस जून को, उसी दिन दिन और रात बराबर होता है, ठीक है। माही नदी इस कर्क रेखा को दो बार काटती है, जो कि आप लोग माही नदी जो दो बार काट के ऐसे खंबात खाड़ी में जाकर गिर जाती है, खंबात खाड़ी यानी राजस्थान गुजरात, ठीक है। अगर यहाँ पर दिया है सब महत्वपूर्ण जगह दिया हुआ और साढ़े तेईस डिग्री के आसपास के जगह दिया है, अगरतला साढ़े तेईस डिग्री, गांधीनगर तेईस डिग्री उन्नीस मिनट, जबलपुर तेईस डिग्री ग्यारह, उज्जैन तेईस जीरो नौ, कोलकाता तेईस साढ़े तेईस डिग्री पूरा, यानी कोलकाता जो है साढ़े तेईस डिग्री पूरा टोटली पूरा, ठीक है ना। उसके बाद नागपुर, नागपुर जो है इक्कीस डिग्री नौ मिनट, अहमदाबाद है ना तेईस डिग्री, बनारसी में पच्चीस डिग्री, भोपाल जो है तेईस डिग्री पे है, ठीक है। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन सब कर्क रेखा कितना निम्नलिखित राज्यों में से गुजरती है, जो यूपी पीसीएस यानी उत्तर प्रदेश के पीसीएस एग्जाम में उन्नीस सौ नब्बे में पूछा गया है, ठीक है। तो कर्क रेखा किस राज्य से होकर गुजरती है, तो किस राज्य से गुजरती है, तो बिहार से, बिहार से उस समय बिहार से उन्नीस सौ नब्बे में देखो बात कर रहे थे, अभी तो झारखंड से होगा, ठीक है, क्योंकि दो हज़ार में बिहार से अलग हो गया, पंद्रह नवंबर दो हज़ार को बिहार से अलग हो गया, कौन, झारखंड, ठीक है। कर्क रेखा जो है निम्नलिखित में से किन राज्यों से होकर गुजरती है, ये पूछा है क्वेश्चन दो हज़ार सत्रह में पीसीएस एग्जाम में, ठीक है, उत्तर प्रदेश के पीसीएस में। तो किन किन राज्यों से होकर गुजरता है, तो याद रखना गुजरात, छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश नहीं, उत्तर प्रदेश से तो नहीं गुजरता है, गुजरात हो जाएगा, छत्तीसगढ़ और झारखंड, यूपी से नहीं गुजरता, ठीक है। यूपी से तो क्या बोलते हैं उसको रे, देशांतर का मानक समय रेखा गुजरता है, ठीक है। कर्क रेखा गुजरती है, फिर क्वेश्चन पूछा एमपी पीसीएस में पूछा हुआ क्वेश्चन, ठीक है। तो अब इसमें देखिए कर्क रेखा कहाँ से गुजरती है, तो मध्य प्रदेश से तो गुजरती है, त्रिपुरा, मिजोरम से गुजरती है, इनमें से सभी हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा दो हज़ार चौदह में पूछा हुआ था, ठीक है। इसमें लिखा हुआ है कि कितने भारतीय प्रदेशों से होकर कर्क रेखा गुजरती है, तो आठ प्रदेशों से होकर गुजरती है, आप सभी पता है आप लोगों को आठों के बारे में, ठीक है। भारत एक राज्य है जिससे होकर कर्क रेखा गुजरती है, भारत के एक राज्य, तो किससे गुजरती है भैया, तो इसमें देखेंगे तो झारखंड से गुजरेगी भारत के, ठीक है, दो हज़ार ग्यारह के झारखंड पीसीएस एग्जाम में पूछा हुआ था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे तो लिखा हुआ निम्नलिखित में से किस राज्य से कर्क रेखा जो है निम्नलिखित में से किस राज्य से कर्क रेखा नहीं गुजरती है, मतलब नहीं गुजरती है किससे भैया, तो त्रिपुरा से गुजरती है, छत्तीसगढ़ ना, मिजोरम से गुजरती है, मणिपुर से नहीं गुजरती है, याद रखना, ठीक है। उसके बाद देखें निम्नलिखित निम्नलिखित नगरों में कौन कर्क रेखा के सबसे निकटतम दूरी पर स्थित है, मतलब सबसे नज़दीक कौन है कर्क रेखा से, तो जो कर्क जो ऊपर डिग्री जो दिया हुआ था उस डिग्री के हिसाब से अगर ध्यान दिए रहते तो आपको पता रहता कि कौन से गुजरा है, तो गांधीनगर गुजरा हुआ, ठीक है ना। फिर से यहाँ चारों को देख सकते हैं, गांधीनगर है जो तेईस उन्नीस पे है, उसके बाद अगरतला तेईस पचास पे है, जबलपुर तेईस तेईस ग्यारह तेईस डिग्री ग्यारह मिनट पे, उज्जैन तेईस डिग्री जीरो नौ मिनट पे, ठीक है। तो सबसे नज़दीक में कौन सा भैया है ना, तो याद रखिएगा सबसे नज़दीक में हम लोग का है कौन सा हो जाएगा, याद रखिए गांधीनगर, ठीक है, सॉरी हाँ तो सबसे निकटतम दूरी मतलब सबसे नज़दीक पर, ठीक है। और ये देखिए क्वेश्चन तीन, तीन बार पूछा है, एक बार यूपी पीसीएस में भी पूछा है, उसके बाद से उत्तर प्रदेश के लोअर सब इंस्पेक्टर में पूछा हुआ है, ठीक है, स्पेशल सब स्पेशल वाला में, और यूपी पीसीएस वाला में भी पूछा है, ठीक है। मतलब ये तीन बार क्वेश्चन बार बार आया, दस में, दो में, निन्यानवे में, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद लिखा है कि निम्न नगरों में से कौन सा कर्क रेखा सबसे निकट है, तो किस जगह पर सबसे ज़्यादा कर्क रेखा निकट है, फिर से वही आ गया, तो कोलकाता में सबसे ज़्यादा नज़दीक है, ठीक है। उसके बाद लिखा है कि कौन सा महत्वपूर्ण अक्षांश भारत के दो लगातार दो लगभग बराबर भागों में बांटता है, तो कौन सी रेखा हो गया, तो वो हो जाएगा साढ़े तेईस डिग्री। देखो दक्षिण भी दिया है, साढ़े तेईस डिग्री उत्तर भी दिया है, याद रखना उत्तर वाला होगा क्योंकि दक्षिण में तो मकर रेखा हो जाएगा, ठीक है। अब आज अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा आ, कौन सा राज्य है ना कर्क रेखा से होकर गुजरता, कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है, यानी ऊपर साइड में जाएगा। कर्क कौन सा राज्य होगा जो कर्क रेखा के ऊपर में है, तो याद रखा मणिपुर, ठीक है। कर्क रेखा के ऊपर में है मणिपुर, ठीक है, समझ आ गया। बाकी सारी जो है कर्क रेखा से नीचे है। जून माह में, जून माह के निम्न स्थानों में से कहाँ पर दिन की अवधि अधिकतम होती है, तो दिन की अवधि जो है जून के महीना में कहाँ होगा सबसे अधिक, तो देखो हैदराबाद, चेन्नई, भोपाल, ये सब नीचे के जगह हो गया, दिल्ली हो गया जो कर्क रेखा के पास में होगा, ठीक है। आगे जी, निम्नलिखित में से कौन सा शहर कर्क रेखा से सबसे निकटतम स्थित है, तो सबसे निकट में कौन है, जबलपुर है, ठीक है, सबसे निकट कर्क रेखा से, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पर उसका चार्ट बना हुआ, कौन सा नज़दीक हुआ, ठीक है, यहाँ पर बना हुआ उसका चार्ट, ठीक है। अगला क्वेश्चन आते हैं, निम्नलिखित में से कौन से भारत की नदियाँ कर्क रेखा दो बार काटती है। अभी देखिए लो, माही नदी जो है कर्क रेखा को कितनी बार काटती है, दो बार काटती है, ठीक है। अब आ गया यहाँ मानक समय रेखा, ठीक है, मानक समय रेखा को भी देख लेते हैं क्या दिया है इसमें, ठीक है। मानक समय रेखा जो है उसको प्रमाणित मध्याह्न रेखा भी यानी भारतीय समय रेखा यानी I S T Indian standard time कहा जाता है, साढ़े बिरासी डिग्री देशांतर वाला है। इलाहाबाद के वर्तमान प्रयागराज के मिर्जापुर से, कभी कभी इसको नैनी भी दिया हुआ रहता है, वहाँ से ये गुजरता है। मानक समय रेखा जो होता है ग्रीनविच से हम लोग साढ़े पाँच घंटा आगे है लोग, याद रखना, ठीक है। किसी भी समय रेखा को साढ़े सात डिग्री के अंतर पर बनाया जा सकता है, यानी तीस मिनट के अंतर पर बनाया जा सकता है, ठीक है। ये चीज़ें मैं बता चुका हूँ थ्योरी क्लास में, इसीलिए थोड़ा सा जल्दी बता रहा हूँ, है ना। उसके बाद देखेंगे तो भारत के बृहद अक्षांशीय विस्तार के कारण गुजरात और अरुणाचल प्रदेश में समय का अंतर दो घंटे का होता है, ठीक है, ये भी चीज़ें जान चुके हैं लोग, ठीक है। उसके बाद से कठिनाई से बचने के लिए साढ़े बिरासी डिग्री को भारत का समय रेखा बनाया गया, ठीक है। आगे जी क्वेश्चन, मानक समय रेखा जो पांच राज्यों से गुजरता है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, पांच राज्यों से गुजरता है, ठीक है, ये भी चीज़ें पता है। अब ये का तो एक सौ अस्सी डिग्री ना देशांतर है, टोटल जो है ना पूरा पश्चिम दोनों साइड में एक सौ अस्सी डिग्री है, तो टोटल मिला हो गया तीन सौ साठ डिग्री देशांतर। पृथ्वी को दो बराबर भाग भागों में बांटता है सभी देशांतर, ठीक है। उसके बाद से ग्रीनविच मीन टाइम को महान वृत्त भी कहा जाता है, क्योंकि ग्रेट सर्कल कहा जाता है किसको, ग्रीनविच मीन टाइम को, जो एक सौ अस्सी डिग्री पूरब साइड में है ना, पूर्वी देशांतर और पश्चिमी देशांतर दोनों ओर ही एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी डिग्री है, ठीक है। और उसके बाद चौबीस घंटे में कितना मिनट होता है, तो चौदह सौ चालीस मिनट होता है, तो तीन सौ साठ डिग्री घूम जाता है पूरा पृथ्वी, ठीक है। एक मिनट में चार मिनट में एक डिग्री, तो टोटल जोड़िएगा है ना, तो आपको निकल जाएगा तीन सौ साठ डिग्री, ठीक है। कुल देशांतर रेखा हो तीन सौ साठ को एक देशांतर रेखा को गुजरने में चार मिनट लगता है, देख सकते हैं, है ना। इस प्रकार पंद्रह डिग्री देशांतर में एक घंटा हो जाता है, ठीक है, पंद्रह चौका साठ यानी एक घंटा, ठीक है। पूरब से पश्चिम अपनी धुरी पर घूमते रहता है, ठीक है। पूरब से पश्चिम जाने पर जीएमटी, अब देखेंगे तो पूर्व की ओर जाने पर जीएमटी आगे बढ़ता है, यानी हम लोग तरफ आएगा ग्रीन जीएमटी से तो आगे डेट क्या हो जाएगा, समय आगे बढ़ जाएगा, ठीक है। ग्रीनविच से हम लोग क्या आगे लो, और पश्चिम की ओर जाइएगा यानी भारत से उल्टा जाइएगा पश्चिम को ही, तो क्या हो जाएगा, पीछे जाना पड़ेगा, ठीक है, समय पीछे जाना पड़ेगा। एक सौ अस्सी से पूर्व के आइएगा तो बारह घंटा अधिक हो जाएगा, और उससे पीछे जाइएगा तो बारह घंटा है ना पीछे हो जाएगा ये अंतर, ठीक है। उसके बाद जीरो डिग्री एक सौ अस्सी डिग्री पर जाने वाले ग्रीनविच से बारह बारह घंटा जो होता है पीछे के समय, और एक सौ अस्सी से पूर्व और एक सौ अस्सी पश्चिम देशांतर में लगभग टोटल मिला देंगे तो चौबीस घंटा होता है, ठीक है। ये चीज़ें सब पता है आज क्वेश्चन आंसर पर, ठीक है। लिखा भारतीय समय रेखा जो होता है, भारतीय समय रेखा यमुनोत्तर पर अर्धरात्रि एक स्थान पर छः बजता है तो उसी स्थान की अवस्थिति जिस यमुनोत्तर पर है वो क्या है, ठीक है ना। तो याद रखिए वो हो जाएगा कितना, एक सौ बहत्तर डिग्री ना। तो इसको निकालना पड़ेगा पूरी तरह से, पूरी डाटा के हिसाब से उसको चार्ट बना के आप यहाँ पर देखेंगे तो लिखा हुआ है भारतीय मानक मानक समय यमुनोत्तर पर अर्धरात्रि है ना। तो भारतीय समय रेखा पर कितना भैया, तो आधा रात हो रहा है। वह स्थान सुबह छः बजता है, ठीक है, तो वह स्थान भारत में पूर्व में होगा, यानी कि भारत में अगर रात है और वहाँ पर अगर सुबह हो चुका है, इसका मतलब क्या है, भारत से और पूरब में है तभी ना वहाँ सुबह होगा, मतलब भारत से वो आगे है, क्योंकि पूर्व में सुबह पहले होता है, ठीक है। छः घंटे का अंतराल है, अब छः घंटे का अंतर है तो इससे जोड़ लीजिए कितना डिग्री का अंतर हो जा रहा है, ठीक है, समझे ना। तो टोटल मिला नब्बे डिग्री, तो साढ़े बिरासी डिग्री से जोड़िएगा नब्बे डिग्री तो एक सौ बहत्तर डिग्री आपका आ जाएगा, ठीक है। आगे आते हैं क्वेश्चन सर, गुजरात के पश्चिमी गांव और अरुणाचल प्रदेश में सबसे पूर्वी छोर है ना, कितने घंटे का अंतर है, तो भैया दो घंटे का अंतर है, अभी जस्ट हम लोग उस ऊपर में पढ़े लो, ठीक है। उसके बाद जबलपुर का देशांतरी इंग्लैंड इंदौर का इंदौर व भोपाल के देशांतरी विस्तार के बीच रेखाएं के बीच, जबलपुर जो देशांतर रेखा इंदौर और भोपाल के देशांतर रेखा के बीच में है, है ना, क्या ये कथन पर सही है गलत है क्या। उसके बाद औरंगाबाद अक्षांश बड़ौदा एवं पुणे के अक्षांशों के बीच में है, ठीक है। उसके बाद बंगलुरु की अवस्थित चेन्नई की तुलना तुलना में अतिरिक्त दक्षिणवर्ती में है, तो क्या चीज़ें हैं, तो देखेंगे तो दो और तीन सही हो जाएगा आपका, ठीक है। पहला जो है गलत हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पर देखेंगे तो उसका चार्ट बना हुआ है, कौन किसके बीच में है कौन किधर है, ठीक है, तो इसे स्पष्ट रूप से आपको समझ आ जाएगा। अगला क्वेश्चन लेकर निम्नलिखित से कौन भारतीय मानक समय रेखा है ना, समय रेखा देशांतर के निकट है, यानी देशांतर के सबसे निकट कौन सा समय रेखा हो जाएगा, ठीक है, भारतीय मानक समय रेखा, ठीक है। भारतीय मानक समय देशांतर जो है सबसे निकट है, कौन सा शहर की बात कर रहा है, कौन सा शहर जो है जो देशांतर रेखा के सबसे निकट में है, तो आइए देखते हैं, रावी रीवा है, सागर है, उज्जैन है या होशंगाबाद है। तो याद रखिए रीवा जो जगह है वो सबसे ज़्यादा नज़दीक है वो शहर किससे, देशांतर रेखा, वो देशांतर रेखा जो समय रेखा वाला है, ठीक है। यदि मानक समय रेखा के अनुसार पूर्वाह्न में दस बज रहे हैं तो बानवे डिग्री पूर्व पूर्वी देशांतर में यानी शिलोंग के समय का कितना बज रहा है, तो याद रखिए साढ़े दस बज रहा होगा, ठीक है ना।
क्योंकि मानक समय रेखा साढ़े बिरासी डिग्री और साढ़े बिरासी से बानवे जाएंगे तो कितना डिग्री बढ़ गया, साढ़े बिरासी से बानवे गया तो लगभग हो गया दस डिग्री से कम, है ना, दस डिग्री यानी साढ़े नौ डिग्री। तो दस डिग्री अगर रहता तो कितना बढ़ जाता, पूरे एक घंटा बढ़ जाता, ठीक है। तो थोड़ा सा दस डिग्री से कम हुआ, आठ डिग्री हुआ तो दस दस बज के अड़तीस मिनट हो जाएगा, थोड़ा सा इसमें देख सकते हैं, ठीक है, अड़तीस मिनट का अंतर हो जाएगा। उसके बाद आएंगे यदि भारतीय मानक समय रेखा यमुनोत्तर, भारतीय यानी भारतीय मेंस, जब भी भारतीय समय रेखा यमुनोत्तर बोलेगा तो यानी साढ़े बिरासी डिग्री ये दिमाग में लौट लीजिएगा, ठीक है। तो साढ़े बिरासी डिग्री पर जो समय हो रहा है उसके बाद एक सौ बीस डिग्री पूरब की ओर बढ़ेगा, मतलब आगे बढ़ रहा है, ठीक है, यानी हम लोग से वो आगे हो गया। तो वहाँ पर समय क्या होगा, तो वहाँ पर समय हो जाएगा है ना चौदह बज के तीस मिनट, यानी ढाई बज रहा है, ठीक है। मानक समय रेखा यमुनोत्तर से नहीं गुजरता, यानी किससे नहीं गुजरता, तो आंध्र प्रदेश से गुजरता है, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश गुजरता है, महाराष्ट्र से नहीं गुजरता, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आएंगे, इस साइड में देखेंगे तो भारतीय मानक समय रेखा देशांतर साढ़े बिरासी डिग्री किस नगर से होकर गुजरता है, तो किस नगर से गुजरता है भैया, इलाहाबाद के नैनी या मिर्जापुर से गुजरता है, ठीक है। निम्नलिखित देशांतरों का कौन सा भारत की प्रमाणिक माध्यम रेखा है, तो साढ़े बिरासी डिग्री वाला किधर है भैया, साढ़े बिरासी डिग्री पूरब साइड में, ठीक है। भारतीय मानक समय रेखा निम्नलिखित में से है ना किसके समीप में लिया जाता है, तो सबसे नज़दीक कौन सा, इलाहाबाद का नैनी या ना मिर्जापुर। भारतीय समय रेखा और ग्रीनिच समय रेखा में कितने डिग्री का अंतर है, तो साढ़े पाँच घंटे का अंतर है, ठीक है, याद रखना कितने का अंतर भैया, तो साढ़े पाँच घंटे का अंतर है प्लस में, भारत की बात कर रहा है तो प्लस में बारह, ठीक है। और ये देख सकते हैं कि किन किन एग्जामों में क्वेश्चन पूछा हुआ और ये क्वेश्चन आने की संभावना ज़्यादा रहती है क्योंकि प्रीवियस ईयर एग्जाम पूछा है तो जाहिर सी बात है अभी कराएगा। यदि अरुणाचल प्रदेश में ट्रिप में सूर्योदय पाँच मतलब हो रहा है इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से, तो गुजरात में उस समय कितना बज रहा होगा, तो दो घंटे का अंतर है तो जाहिर सी बात है पाँच बज रहा है तो वहाँ सात बजेगा, सिंपल बात है कि नहीं है। आगे आते हैं निम्नलिखित में कौन सा कौन सा शहर दिल्ली में सब दिल्ली के सबसे समीप देशांतर पर स्थित है, तो दिल्ली की तरह उस देशांतर पर स्थित है कौन सा, बेंगलुरु है, ठीक है। ये हो गया हम लोग के चार तरह चार चैप्टर कंप्लीट। अब ये आ गया दूरस्थ बिंदु, है ना, तो इसको रहने देते हैं, दूरस्थ बिंदु रह गया, उसके बाद समय समवर्ती देश हो गया, ठीक है, ये दू, दूसरा टॉपिक हो गया। उसके बाद आएगा हम लोग का अगला टॉपिक आएगा। तो अभी बहुत सारे ऑब्जेक्टिव है, एक एक करके सारे ऑब्जेक्टिव को देखेंगे, ठीक है। तो ये कहाँ ले हम लोग पढ़ ली लो, चार टॉपिक जो है पढ़ लिए और चार टॉपिक हम लोग क्वेश्चन आंसर कर लिए लो कंप्लीट, ठीक है। पांचवा जो टॉपिक है ना, पांचवा टॉपिक को पढ़ा जाएगा कल से यहाँ से, ठीक है। पांचवा टॉपिक यहाँ से हम लोग शुरू किया जाएगा नोट्स का, ठीक है, याद रखिएगा। तो कमेंट करके बता दीजिएगा कि, कि बताते रहिएगा। अगर बाय the way किसी टॉपिक को छूट जाऊँगा तो बोल दीजिएगा, उसको फिर दोबारा मैं बना के वीडियो अपलोड कर दूंगा। तो वीडियो कैसा लग रहा है, क्या इस टॉपिक को कंटिन्यू चलाया जाए MCQ क्वेश्चन का या अभी छोड़ दिया जाए, है ना।
और जो स्पेशल जो बुक मैं कई बार बोलता हूँ उस बुक के बारे में मैं कई बार कमेंट करके आपको बता चुका हूँ। बहुत सारे बच्चे को देखो, हर एक बच्चे को स्पेशल अलग अलग बताने से मुझे लगता है कि किसी एक बच्चे को बता देता हूँ तो आप सभी देख लेते हैं। लेकिन कल मैसेज आया हुआ था कि बच्चे का कि आप नहीं बताते हैं बुक के बारे में, तो भाई साहब मैं सारे बुक के बारे में बताता हूँ। बशर्ते ये रहता है कि हर किसी को नहीं बता बता पाता हूँ, दो तीन को बता देता हूँ तो मुझे लगता है कि बाकी सारे उस, उसी रिप्लाई में देख लेते होंगे, ठीक है। अगर आपको नहीं दिखा है तो कोई बात नहीं है, जिस दिन भी उस बुक को शुरू करता है, जैसे कल से हो सकता है कि शुरू कर दूँ, तो उस दिन मैं तो बोलूँगा ही कौन सा बुक है, किस तरह का बुक है। जैसे कि कई बार मैं रिप्लाई दिया हूँ तो बताया हूँ कि वो महेश कुमार बर्नवाल का बुक है, और उस बुक से, और चाहे आप एस सी आर टी और एन सी आर टी से पढ़ रहे हैं, वो सारे बुक आपके लिए इंपॉर्टेंट। देखो बुक से कोई मतलब नहीं होता, सिंपली बात क्या होता है, किस प्रकाशन, आप किसी प्रकाशन का मुझे बुक दे दीजिए और आप हमें क्वेश्चन कोई की दे दीजिए, मैं खोज के दिखा दूंगा कि उसी बुक से आया हुआ है, एकदम गारंटेड मैं खोज के दिखा दूंगा। भले आपको पूरे के पूरे क्वेश्चन नहीं लड़े, लेकिन कम से कम सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा क्वेश्चन मैं ढूंढ के दिखा दूंगा। बुक से मैटर नहीं करता है कि कौन सा प्रकाशन का बुक है, क्या है, डिपेंड करता है कि आप उसको कैसे पढ़ रहे हैं। कोई टॉपिक दिया है ना, उस टॉपिक के बारे में और कितना रिसर्च करके पढ़ रहे हैं, ये डिपेंड करता है। तो कौन सा बुक से पढ़ा रहा हूँ, कि किस तरह का बुक है, उससे कोई मतलब नहीं। आप इतना ध्यान रखिए, ज़्यादा ध्यान दीजिए कि किस टॉपिक को पढ़ाया जा रहा है उसको कीजिए, ठीक है। किसी भी बुक से पढ़ाऊंगा, इतना अगर विश्वास रखिएगा कि मैं पढ़ाऊंगा तो geography का क्वेश्चन नहीं छूटेगा, तो यकीन मानिए कि नहीं छूटेगा। अगर विश्वास नहीं है, अभी भी डाउट पे हैं, बड़े बड़े इंस्टीट्यूट को पकड़ पकड़ के बैठे हुए हैं, और सिंपल बात है क्या ना कि यहाँ पे मैं पढ़ा रहा हूँ फ्री में, आपकी आदत है पेड बैच में पढ़ने के लिए, पैसा दे के पढ़ने के लिए, यही चीज़ों में पेड बैच में पढ़ाया जाता है किसी इंस्टीट्यूट में जाकर, है ना, तो आपको लगता है कि बहुत बेटर पढ़ा रहा हूँ, बहुत ज़बरदस्त पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि पैसे देकर ना पढ़ा पढ़ा जा रहा है, है कि नहीं है। तो कहावत सुने ना, ऊंची दुकान फीकी पकवान, है ना, जो दिखता है वो बिकता है। तो जो बड़े बड़े इंस्टीट्यूट हैं उसका नाम से आप लोग फेमस है, ठीक है, कोई बात नहीं। मैं भी कुछ संकल्प लिया हूँ, कुछ सोचा हूँ, है ना। हालांकि आगे जो चीज़ें आएगी वो आप देखिएगा किस तरह मैं उसको बनाऊंगा वीडियो को, ठीक है। धीरे धीरे मुझे भी थोड़ा सा इसमें एडजस्ट करने दीजिए, क्योंकि आ, मैं सोचा था कि कम कम वीडियो शुरुआत के समय में डालने के लिए, लेकिन आप लोगों ने इतना ज़्यादा प्यार दिखाया और इतना ज़्यादा सपोर्ट किया कि वीडियो बहुत तेज़ी तेज़ी में बना रहा हूँ। और मेरे जगह पर आप रहते हैं ना, यकीन मानिए कि जितना मैं जितने मुश्किल से मैं समय निकाल पाता हूँ, है ना, आपको नहीं पता है कि मैं क्या करता हूँ, नहीं करता हूँ, किस तरह समय निकालता हूँ। हालांकि कोई दिक्कत नहीं है, जो भी है आप लोगों की वजह से मैं यहाँ तक पहुँच पा रहा हूँ, ठीक है। और जैसे जैसे भी समय मिलेगा सारे वीडियो को मैं अपलोड करूँगा, कोशिश करूँगा बीस मई तक, है ना, इतिहास और भूगोल का सिलेबस कंप्लीट कर दूँ। उसके बाद से करंट अफेयर और रह जाएगा आप लोगों का साइंस और मैथ का, उसका भी एनालिसिस करके बहुत जल्द आया जाएगा, आएगा, धैर्य रखिए, सबका वीडियो आएगा धीरे धीरे करके, है ना। भाई लोग, आप लोग समझते नहीं है, है ना, हर किसी को अपनी अपनी जिज्ञासा है कि मेरा एनालिसिस कर दीजिए कर दीजिए, लेकिन आप लोग समझिए कि एक सब्जेक्ट का अगर एनालिसिस करने बैठूंगा ना तो पूरे दिन भर समय लगता है, और पूरे दिन भर के लिए मेरे पास समय बहुत मुश्किल है। तीन घंटे सुबह मेरा क्लास रहता है कोचिंग में, फिर तीन घंटे शाम में रहता है, छः घंटे मेरा क्लास रहता है, है ना। और मैं क्लास नहीं जाऊँ ना तो अलग ही बवाल हो जाता है क्लास में, वो समझो कि बच्चे इस तरह दीवाने हैं कि हम ही से पढ़ना है, ठीक है।
तो थोड़ी सी मुश्किल है, आप भी थोड़ा मैनेज कर लीजिए, है ना। तो आप सभी के साथ मैं इसी तरह जुड़ा रहूँगा और लगातार वीडियो आते रहेगा। देखिए पहले मैं क्या करता था, वीडियो जो है ना वो सिर्फ अपने कोचिंग पर्पज़ से डालता था कि बहुत सारे गार्जियन से देखते हैं कि किस तरह सर पढ़ाते हैं नहीं पढ़ाते हैं, तो उसके लिए वीडियो डालता था। स्पेशली जो तैयारी कराने के लिए बहुत कम मैं यूट्यूब पर आता था, ठीक है, है ना। अब जो है आप लोगों का प्यार जो इतना दिख रहा है, तो मैं कुछ नया करने के लिए सोच रहा हूँ। तो जैसे आप लोगों का सपोर्ट रहेगा तब बहुत कुछ किया जाएगा, ठीक है। तो यहीं पे करते हैं वीडियो का अंत, फिर किसी दूसरे वीडियो में बात किया जाएगा, स्पेशल टॉपिक की बात किया जाएगा। किसी प्रकार का आपको दिक्कत होगा तो मैं टेलीग्राम नंबर आप लोगों को दे चुका हूँ, है ना। टेलीग्राम का फिर दोबारा मैं बता रहा हूँ कि आप सर्च कीजिएगा बड़ा ए, उसके बाद बाकी सब छोटा, A L A M Alam sir, ठीक है, और ट्रिपल फाइव कर दीजिएगा इसी के साथ में, आलम सर ट्रिपल फाइव कीजिएगा, आपको मिल जाएगा। लिंक उसका मैं कोशिश करूँगा डिस्क्रिप्शन या कमेंट बॉक्स में डाल देने के लिए, वहाँ से भी चाहेंगे तो डायरेक्ट आप ज्वाइन हो सकते हैं। टेलीग्राम में जुड़ जाइएगा, टेलीग्राम भी मेरे लिए नया नया है, उसमें भी चीज़ों को मैं नया नया अपडेट करूँगा। अभी जो है सारे PDF को उसमें डालते रहूँगा। और भी किसी भी तरह का इंक्वायरी होगा आप लोगों को तो कमेंट करके जरूर पूछिएगा। और चीज़ें मैं भी आपसे सीख रहा हूँ, धीरे धीरे सारी चीज़ों को मैं आदी हो जाऊँगा। तो फिर यहीं पे करते हैं वीडियो का अंत, फिर किसी दूसरे क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय भारत।